मुवी मदारी की रिलीज डेट नजदीक आती जा रही है और लोगों में इसे लेकर काफे दिल्चस्पी देखी गई है मंगलवार को मुमबई के सनी सूपर साउंड पर मदारी की स्क्रीनिंग रखी गई जहां डायरेक्टर निशीकांत कामत और एक्टर इर्फान खान नज़र आए इर्फान इंटरनेशनल फिल्मों पर काम कर चुके हैं और कई डायरेक्टर उनको अपनी मुवी में भी लेना चाहते हैं इसलिए स्क्रीनिंग पर हंसल महता, मदूर भंडार कर डेविट धवन जैसे कई बड़े डायरेक्टर नज़र आए मदारी एक सोशल थ्रिलर मुवी है जिसमें सन और फादर के रिष्टे को दिखाया गया है मदारी के बारे में जानना हो तो आपको शुकरवार का इंतजार करना होगा लगता है बॉक्स ओफिस पर इर्फान चाहने वाले हैं क्यूंकि साथ में कोई बड़ी मुवी रिलेज नहीं हो रही है अब निष्रिकांत बहुत अच्छा दोस्त ने अच्छा फिलिम्मेकर है इर्फान बहुत एकलोगी तै Vancouver एर्फान बहुत जी त良邏 अक्टर है और मेरा दोस्त खेलें सिंग की फिल्में और बहुत क्षाई ने वाटोशी है इस बात के फिल्म के का फी चर्चे है The movie is looking forward to the movie and I'm sure it will be a great watch. आप्राइण कर दो है Nishikant is a very competent director and I feel like a good movie and he is a pretty good movie and he is a good hero the children are very good the script is very good the way they have edited the movie is fantastic but to myself I feel like the work has been perfect and it's a good movie वोल्ड करती है इपता नहीं के? बांद के रखी हुई है अभी क्या होगा ये बेस्ट चीज है के मालूम नहीं पढ़ रहा है अब पॉसिति रिस्पॉंस इस ज़स्टिस चुछ पर रिस्पॉंस इप इस बाद रहा है और HazraLos let's take one day at a time, release के दिन alltid नियुहाओ पता चलेगा because Friday is the decider and yeah we are excited and we are excited with the response also you know I think it is phenomenal film and I think subjects like this films like these are the need of the hour we need sensible films which we can come with a regulations of a family कि अपनी कहानी से जगा सके है यार मैं इसलिए आना निशा रहा था इतनी दो डिरेक्टर है मुझे पता निए मिन को कैसा लगगा मैं घर जाना चाहरा था वापस यूगे मैं अभी दिल्ली से आ रहा हूं प्रमोशन करके मैं कल रियक्शन सुनना चाहरा था लेकिन वह मौकि का तकाजा होता है तो मैं तोड़ा से कॉंशन हूं मुझे पता निए डरा हूं थोड़ा सा फिल्म पूरी हो जाएगी फिर बात करूंगा मैं